नमस्कार, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को विथ प्रूफ दिखाने वाला हूं कि instant personal loan without income proof का कैसे कर कर ले सकते हैं। आप लोगों के सामने मेरा मोबाइल स्क्रीन है, देखिए ऑलरेडी मैं यहाँ पे लोन लिया हूँ। कितना का लोन है? साढ़े सात हज़ार का लोन है। अब इसका रिपेमेंट मैं अभी लाइव ही करूँगा, उसके बाद मैं विथ प्रूफ के साथ आपको दिखाऊंगा कि सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के साथ आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से पर्सनल लोन ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त Murari Goswami और अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल वाला नोटिफिकेशन को बेल आउट करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर लगातार इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवाता हूं। तो फ्रेंड, यहाँ पे जो साढ़े सात हज़ार का लोन अमाउंट है इसको हम पहले क्लियर करेंगे, उसके विथ प्रूफ आपको मैं यहाँ पे लोन लेके दिखाऊंगा। तो चलिए मैं यहाँ पे पे के ऊपर क्लिक करता हूँ। जैसे मैंने पे के ऊपर क्लिक किया, यहाँ पे जो मेरा पुराना अमाउंट है उसको पहले क्लियर करना होगा। उस अमाउंट को जैसे हम क्लियर करेंगे उसके बाद मैं लाइव प्रूफ आप लोगों को लोन लेके यहाँ पे दिखाऊंगा। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है जो किससे इस लोन को आप क्लियर करना चाहते हैं, जैसे यूपीआई ऐप के, मैं यूपीआई आईडी से जिससे, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, यूपीआई ऐप यूज करते हैं जिसमें मेरा पेटीएम आ रहा है। तो पेटीएम पे हम यहाँ पे नहीं करेंगे, यूपीआई इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो यूपीआई आईडी दिया है इसको हम यहाँ पे कॉपी करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे पूरा लोन, जो मेरा पुराना जो लोन है उसको पहले पेमेंट करूँगा, फिर लोन लेके लाइव प्रूफ आप लोगों को दिखाऊंगा। देखिए तो मैं यहाँ पे व्हाट्सअप पेमेंट यूज करता हूँ, तो मैं व्हाट्सअप पेमेंट के ऊपर जाता हूँ, सेंड मनी के ऊपर जाता हूँ, सेंड यूपीआई आईडी के अंदर आता हूँ। उसके बाद जो यूपीआई आईडी मैंने यहाँ से कॉपी किया उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर दे रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पे जैसे ही पेस्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे स्क्रॉल हो रहा है, यहाँ पे नाम आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका अमाउंट कितना है, तो अमाउंट को हम यहाँ पे कंफर्म कर लेते हैं, कितना है, सड़सठ ग्यारह। तो मेरा जो टोटल लोन अमाउंट है वो सड़सठ ग्यारह मैं यहाँ पे डाल देता हूँ और यहाँ पे सेंड के ऊपर क्लिक करके अपना जो पिन नंबर होता है यूपीआई का उसको डाल के यहाँ पे ट्रांसफ़र कर देता हूँ। अब देखिए यह जो लोन है मेरा ये क्लियर हो जाएगा। अब लोन क्लियर होने के बाद तुरंत मैं आपको विथ प्रूफ यहाँ पे लेके दिखाने वाला हूँ, ताकि बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल होता है कि सर एप्लीकेशन के बारे में आप बता देते हैं लेकिन लोन लेके नहीं दिखाते हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पे पूरा लोन यहाँ पे पेमेंट कर दिया है, ठीक है। अमाउंट सक्सेसफुली पेमेंट हो चुका है। यहाँ पे देखिए मैसेज भी मुझे आ चुका है। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, पूरा लोन मेरा क्लियर हो रहा है। अभी एप्लीकेशन को हम रिफ्रेश भी करके आप लोगों को दिखा देंगे। पहले जो मेरा लोन था वो मैंने यहाँ पे पेमेंट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए अभी तक एप्लीकेशन में जो, हाँ, ये पेमेंट जो है ये सक्सेसफुल नहीं हुआ है, कुछ टाइम ज़रूर लग सकता है। लेकिन चलिए जब तक ये प्रोसेस होता है तब तक मैं एप्लीकेशन का रिव्यू आपको करके दिखा देता हूँ कि कौन सा एप्लीकेशन है जिससे आप जो है Without income proof का भी लोन ले सकते हैं घर बैठे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिंपल सा यहाँ पर मैं बता देता हूँ। चलिए प्ले स्टोर पर चलना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको एक एप्लीकेशन सर्च करना है जिसका नाम है किस्त। ये जो कंपनी है इस कंपनी को अभी तक सबसे पहले देखिए 10 मिलियन लोगों ने डाउनलोड किया है। वाकई में एक अच्छा एप्लीकेशन है, 4.2 का रेटिंग है। इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जिस कंपनी में कितना ज़्यादा लोगों को यहाँ पे लोन प्रोवाइड करवाता है। ये जो कंपनी है Get instant line credit of तीस हज़ार तीस हज़ार का लोन आपको प्रोवाइड करवाता है विदाउट इनकम प्रूफ। ना तो आपको बैंक स्टेटमेंट देना है और ना ही किसी प्रकार का प्रूफ यहाँ पे देना होगा। सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड की मदद से ले सकते हैं और इस पैसे से आप मोबाइल रिचार्ज, डीटीएच रिचार्ज या फास्टैग या तो ऑल सर्विसेज में भी यूज कर सकते हैं, या तो फिर आप अपने बैंक अकाउंट के अंदर भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। स्कैन एंड पे क्यूआर, किसी भी क्यूआर कोड पर आप डायरेक्टली इस पैसे को डायरेक्टली पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद इंटर योर बेसिक डिटेल्स, यहाँ पे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको डालना होता है। चलिए पूरा प्रोसेस में दिखाऊंगा, लेकिन यहाँ पे देखिए आधार कार्ड डॉक्यूमेंट्स में क्या बताया गया कि आपको आधार कार्ड और यहाँ पे सेल्फी दो ही डॉक्यूमेंट्स देना है, दो ही डॉक्यूमेंट्स पे ये कंपनी लोन प्रोवाइड करवा देता है। एप्लीकेशन का पूरा डिटेल्स मैं यहाँ पे आप लोगों को एक बार खोल के दिखा देता हूँ अबाउट सेक्शन पे। देखिए सबसे पहले जो बड़ा बात है यहाँ पे जो इन्होंने मेंशन कर रखा है इसको ध्यान से देखिएगा। RBI register for NBFC loan app for India, ये जो कंपनी है इंडिया का ही है और इंडिया के अंदर एनबीएफसी जो हमारा जितने भी लोन एप्लीकेशन है वो सभी उसी के अंदर काम करते हैं और इसको सारे को आरबीआई रेगुलेट करते हैं। तो ये जो कंपनी है हंड्रेड परसेंट आरबीआई से अप्रूवल है। किस्त loan provide for instant credit line small owner receive and man payment QR. देखिए ये कंपनी कहता है कि अगर आपको छोटा मोटा कोई भी बिजनेस का शुरुआत करना है फिर भी आपको इस कंपनी से लोन मिल सकता है। लोन अमाउंट यहाँ पे दस हज़ार से लेकर एक लाख तक का मिल सकता है, लेकिन जब आप तीस हज़ार से ज़्यादा लोन के लिए अप्लाई करेंगे तो हो सकता है यहाँ पे आपको इनकम प्रूफ मांगा जाए, लेकिन तीस हज़ार तक मैं आपको विथ प्रूफ दिखाया, जैसे कि जो साढ़े सात हज़ार का लोन था उसमें किसी प्रकार का इनकम प्रूफ नहीं लगा है और आगे भी आप अगर तीस हज़ार का लेते हैं तो नहीं लगेगा। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे कमेंट आता है कि सर बैंक पे कितना पैसा आएगा, प्रोसेसिंग फ़ी कितना करेगा, इंटरेस्ट कितना लगेगा, ये सारा चीज़ इन्होंने एग्जांपल के तौर पर समझाया है, तो इसको ज़रा समझ लीजिए। देखिए अगर आप इस कंपनी से तीस हज़ार का लोन लेते हैं, बारह महीने के लिए आपको टाइम मिलता है, अठारह परसेंट का एनुअल इंटरेस्ट लगता है, तो आपको प्रोसेसिंग फीस साढ़े सात सौ रुपया यहाँ फर्स्ट टाइम आपका कटेगा। टोटल जो आपका इंटरेस्ट होगा तीन हज़ार पाँच रुपया कटेगा। ई एम आई आपका एक साल तक सत्ताईस सौ पचास रुपया रहेगा। ए टी आर आपका twenty two percent nine one का रहेगा और आपको जो बैंक अकाउंट में जो पैसा रिसीव होने वाला है उनतीस हज़ार दो सौ पचास रुपया और आपको जो टोटल रिपेमेंट करना होगा इंटरेस्ट वगैरह वो सारा चीज़ लेके यहाँ पे तैंतीस हज़ार आपको पैसा रिपेमेंट करना होगा। यानी एक साल में आप जो तीस हज़ार अमाउंट ले रहे हैं इस कंपनी से, उसके बदले में आपको तीन हज़ार रुपया एक्स्ट्रा लग रहा है। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इंटरेस्ट कितना है। इंटरेस्ट लगभग लगभग अदर एप्लीकेशन से कम है, क्योंकि बहुत ऐसे एप्लीकेशन है जहाँ पर लोन अमाउंट आपका हायर अप्रूवल होता है, लेकिन आपके बैंक अकाउंट में <coughs> सॉरी फ्रेंड <coughs> देखिए आपके बैंक अकाउंट में कम पैसा आता है। इससे अच्छा है कि ऐसा लोन कंपनी से लोन लीजिए जो फुल्ली एनबीएफसी से रजिस्टर हो और जब आप लोन का रिपेमेंट भी नहीं कर पाएँ तो कंपनी ज़्यादा आपको परेशान नहीं करे। तो यहाँ पे पूरा डिटेल्स में बताया। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये कंपनी जो है बताया है, यहाँ पे मैं पूरा प्रोसेस आपको दिखा देता हूँ इस कंपनी से आपको लोन क्यों लेना चाहिए। देखिए ये कंपनी कहता है कि अगर आप इस कंपनी से लोन लेते हैं तो यहाँ पे क्या बेनिफिट होगा, लो इंटरेस्ट पर लोन मिलेगा, ऑनलाइन प्रोसेसिंग होगा, पाँच मिनट के अंदर अप्रूवल होगा, no collector no credit card required, कोई भी क्रेडिट कार्ड का रिक्वायर्ड नहीं है, फुल्ली आरबीआई से रजिस्टर है, ये सारा बेनिफिट आपको मिलेगा। इनका जो टाइप किया हुआ है फेडरल बैंक है, मास फाइनेंस है, ये सारा कंपनी है। अगर आपको यहाँ पे सपोर्ट चाहिए तो कस्टमर केयर का भी सपोर्ट आपको ट्वेंटी फोर आवर्स मिलेगा। जब आपका मन करे तब आपकी कस्टमर केयर से बात कर सकते हो और कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। देखिए कैसे कर कर लोन लेना है तो वो तो मैं यहाँ पे आप लोगों को एक बार बता देता हूँ, फिर मैं एप्लीकेशन खोल के भी देखूँगा। अगर हो गया है तो मैं फिर से ही यहाँ पे प्रोसेस भी दिखाऊंगा। तो देखिए यहाँ पे बताया कि सबसे पहले आपको एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। अब एप्लीकेशन इंस्टॉल करने का दो तरीका है, या तो प्ले स्टोर से कर लीजिए या तो फिर मैं लिंक भी प्रोवाइड करवा दूंगा, वहाँ से भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर, उसके बाद सबमिट जो है केवाईसी डिटेल्स। केवाईसी डिटेल्स में जैसे कि शुरू में ही बताया आधार कार्ड और पैन कार्ड और एक सेल्फी आपको लेना, वो केवाईसी होगा। उसके बाद ई ई सिंगिंग, ई सिंगिंग क्या होता है, आपको यहाँ पे पता है कि आपका जो आधार कार्ड है वो आपके मोबाइल नंबर के साथ लिंक होना चाहिए, तभी जाके आप कुछ वर्क कर सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन में जितने भी लोन एप्लीकेशन पर आप जब ई सिंगिंग करेंगे तभी आपका लोन अप्रूवल होगा। तो जब आपका यहाँ पे लोन अप्रूवल हो जाता है उसके बाद आपको क्या करना है, एक ई मैंडेट होता है। ई मैंडेट का मतलब होता है जितना भी लोन अमाउंट आप वगैरह लिए हैं, अगर आप चाहते हैं कि उसका रिपेमेंट आपका खुद से हो जाए तो उसको कर सकते हैं, अन्यथा कोई भी ये इसमें ये नहीं है कि आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारा प्रोसेस मैंने आप लोगों को दिखा दिया, एप्लीकेशन भी दिखा दिया। अब यहाँ पे देखिए जो मैंने पेमेंट किया हुआ अभी तक मेरा यहाँ पे नहीं हुआ है, ठीक है। तो अभी मैं क्या करूँगा, थोड़ा इंतज़ार करूँगा। इंतज़ार करने के बाद अगर ये हो जाता है तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को करके दिखा दूंगा जो कैसे कर कर लोन के लिए अप्लाई आप किस एप्लीकेशन के थ्रू कर सकते हैं। बाद बाकी मैंने प्रोसेस आप लोगों को बता दिया। तो मुझे उम्मीद है फ्रेंड ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा। और इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर पूछिएगा। और साथ में फ्रेंड अगर आप हमसे पर्सनल में कोई बात करना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम में भी हमसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को मैं लिंक प्रोवाइड करवा दिया हूँ, वहाँ से जाके आप हमसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं किसी अगले वीडियो।